आपने फाइप स्टार होटल के बारे में जरूर सुना होगा और फाइप स्टार होटल के खासियत के बारे में भी जानते होंगे मगर आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे फाइप स्टार होटल के बारे में बताएंगे जो यह 5 star hotel अपने आप में औजूबा है जिहां सही सुना आपने देश के किसी भी railway station पर आप तक ऐसा hotel नहीं बना है आपको बता दे यह 5 star hotel railway station के उपर बना हुआ है तो आये इस 5 star hotel के बारे में और बिष्तार से जानते हैं आपको बता दे इस होटल को गुजरात के गाधी नगर रेलबे एस्टेशन पर बनाया गया है इस होटल से लोग पूरे गाधी नगर महात्मा मंदिर और विधान साबा को एक ही लाइन में देख सकते हैं यहाँ से लोग महात्मा मंदिर दान्डी को टिर पैदल ही जा सकते हैं दरसल इस फाइफ एस्टार होटल को रेलबे एस्टेशन के उपर बनाया गया है इस होटल में पहुचने के लिए एस्टेशन के अंदर से ही एक गेट त्यार किया गया है रेलबे एस्टेशन के उपर की साइड पर 300 रूम का एक संदार 5 Star होटल बनेया गया है आपको बता दे इस 5 Star होटल को लीला गृप के जरीय चलाया जाएगा गाधी नगर रेलबे एस्टेशन पर बना ये 5 Star होटल गाधी नगर की सबसे मुची बिल्डिंग है यानि यहां से आप पूरे गाधी नगर को देख सकते हैं एस्टेशन के उपर बनी इस फाइफ एस्टार होटल में एंट्री गेट, बूकिंग, लिफ्ट एसकेलेटर, भूक एस्टॉल और खाने पिने की एस्टॉल समेत सारी सुविदाएं दी गई है इसके डेकुरेशन की खासियत है कि यहां दिवारों पर गुजरात के अलग-अलग मोनुमेंट की तस्वीर बनाई गई है इसमें रेलवे एस्टेशन के अंदर बनी अयोधिया के राम मंदिर की तस्वीर लोगों का ध्यान अपनी और और आकरसित करता है इस होटल की खासियत है कि एस्टेशन के अंदर बने गेट की मदद से ही यात्री एस्टेशन से उतर कर सिधे होटल में पहुँच सकते हैं इस फाइव स्टार विल्डिंग के नीचे मुख या परवेस द्वार के पास टिकट विंडू के पास ही लिप्ट और एस्केलेटर लगाया गया है जिससे लोगों को पलेट फार्म तक पहुँचने में कोई दिकत का समना नहीं करना पड़ेगा आपको पता दे गुजरात के गांधी नगर में इस फाइव स्टार होटल के बनाने के काम 2017 में सुरह हुआ था और अब जाकर के यह पुरा हुआ है अब यह फाइव स्टार होटल और एस्टेशन पुरी तरह से तयार है और 16 जुलाई को साम चार वजे वीडियो कंफरेंस के जरिये परधान मंतरी इसका उधगाटन करेंगे तीन सा कमरो वाला एक निजी संस्ता द्वारा संचालित होने वाली या फाइव स्टार लगजरी होटल 7,400 बर्ग मिटर में फाइला हुआ है और इसे 790 करोड रूपिय की लागत से बनाया गया है इस रेलवे एस्टेशन पर बने 5-7 तरह होटल से लोगों को बहुत फाइदा होगा सबसे पहली बात कि बाहर से आए टूरिस्ट को होटल के लिए परिसान नहीं होना पड़ेगा दोस्तों यह जनकारी आपको कैसी लगी कमेंट जरूर किजी और इस जनकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पस फैलाईए और ऐसे ही रोचोक और मज़दार ठेक्ट्स जानने के लिए सनस्टार होटलाइन को सबस्क्राइब जरूर किजी धन्यवाद